देश की सरकार ने पहले दिन ही आम आदमी को झटका दे दिया। देश की सरकार ने बिना सब्सिडी वाले रसोई गैस सिलेंडर के भाव 25 रुपया बढ़ा दिए और सब्सिडी वाले रसोई गैस के दाम आज से एक रुपया तेईस पैसे बढ़ा दिए। लगातार चौथे महीने रसोई गैस के दाम बढ़े हैं। मैं आपके संज्ञान में अगर लाऊं और देश के 16 मई 2014 को सब्सिडी वाला जो सिलेंडर दिल्ली में 412 रुपए में मिलता था, अब उसका दाम बढ़कर चार सौ सत्तानवे रुपया सैंतीस पैसे हो गया है। यानी पिछले पांच सालों में समेत मौजूदा वृद्धि के पचासी रुपया सैंतीस पैसे प्रति सिलेंडर की सब्सिडाइज सिलेंडर की वृद्धि हुई है। अगर एक परिवार साल में 12 सिलेंडर भी खरीदे तो ये बढ़ोतरी एक हजार चौबीस रुपया चौवालीस पैसा या एक हजार पच्चीस रुपया की होती है। इसका सबसे ज्यादा असर हमारी उन बहनों पर पड़ेगा, उन गृहिणियों पर पड़ेगा जो उज्ज्वला स्कीम में सिलेंडर खरीदती हैं। उनके लिए 12 सिलेंडर की कीमत एक साल में 1025 रुपया अधिक हो जाएगी। जो बगैर सब्सिडी वाला सिलेंडर 16 मई 2014 को दिल्ली में 414 रुपए में मिलता था, अब उसके दाम बढ़कर सात सौ सैंतीस रुपया पचास पैसे हो जाएंगे। यानी 323 रुपया पचास पैसे की बढ़ोतरी मौजूदा 25 रुपए की बढ़ोतरी के साथ मिलकर है। अगर एक परिवार 12 सिलेंडर खरीदे नॉन सब्सिडाइज्ड तो उसे तीन हजार आठ सौ बयासी रुपया अधिक चुकाने पड़ेंगे। याद करिए कि मोदी जी ने अपने पहले कार्यकाल में सब्सिडी छोड़ने की गिव it up scheme शुरू की थी।
और उन उसमें लगभग सवा करोड़ परिवारों ने अपनी गैस की सब्सिडी त्याग दी थी। उस समय गैस के सिलेंडर का भाव था तीन सौ तेईस रुपया पचास पैसे। अब उसमें बढ़ोतरी हो गई और बढ़कर हो गया सात सौ सैंतीस रुपया पचास पैसे। उज्ज्वला की जो सब्सिडाइज सिलेंडर की गृहिणी है, उनके साथ साथ गिव it up के जो सवा करोड़ परिवार हैं, क्या ये उनके साथ भी अन्याय नहीं? हम आदरणीय प्रधानमंत्री जी से बड़ी विनम्रता से अनुरोध करते हैं कि उज्ज्वला की गृहिणियों के पक्ष में और देश की गृहिणियों के पक्ष में इस बढ़ोतरी को फौरी तौर से वापस लिया जाए। अमेरिकी सरकार द्वारा भारत का बेनिफिशियरी डेवलपिंग कंट्री यानी स्पेशल ट्रेड स्टेटस को 5 जून 2019 से वापस लिए जाना देश के व्यापार और देश की अर्थव्यवस्था के लिए गहरे एक खतरे की घंटी है, क्योंकि ये सीधे-सीधे भारत द्वारा अमेरिका को किए जा रहे अमेरिकी डॉलर चौवन बिलियन के निर्यात को प्रभावित करता है, जो रुपयों में तीन लाख अस्सी हजार आठ सौ करोड़ रुपया बनता है। ये स्पेशल ट्रेड स्टेटस भारत को 24 नवंबर 1975 को मिला था, जब श्रीमती इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, और 44 साल बाद 5 जून 2019 से वापस लिया जा रहा है। अमेरिका को हम सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं, यानी भारत का सामान सबसे ज्यादा अगर किसी विदेशी मुल्क को जाता है तो वो अमेरिका है। तो 16% हमारा एक्सपोर्ट प्रभावित होने वाला है। एक तरफ बेरोजगारी चरम सीमा पर है, 45 साल में सबसे उचले पायदान पर है, जैसा एनएसएसओ का डेटा कहता है। दूसरी तरफ जीडीपी 5 साल में सबसे निचले पायदान पर है, यानी 5.8%। अब उसके साथ अगर भारत का निर्यात प्रभावित होगा, और वो भी इतनी बड़ी संख्या में सबसे बड़े एक्सपोर्ट पार्टनर को, तो स्वाभाविक तौर से नौकरियां प्रभावित होंगी, क्योंकि एक्सपोर्ट से नौकरियां पैदा होती हैं। एक तरफ तो भारत ने अमेरिका के कहने से ईरान से 23.5 मिलियन टन सालाना कच्चा तेल खरीदना बंद कर दिया, जो हमें हमारी पसंद की शर्तों पर मिलता था, और दूसरी तरफ अमेरिका ने हमारा स्पेशल ट्रेड स्टेटस वापस ले लिया।
और ये सब 4 मार्च 2019 को भारत की सरकार को बता दिया गया था, परंतु सरकार द्वारा इसे रोकने के लिए लगता है कोई प्रभावशाली कदम नहीं उठाए गए। इसके अलावा भी हमारा सर्विस सेक्टर में 28 बिलियन का निर्यात अमेरिका को है, भविष्य में वो भी प्रभावित हो सकता है। आदरणीय मित्र श्री राहुल गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष हैं और इसके अलावा कोई भी और बात साफ गलत है। कांग्रेस कार्य समिति ने श्री राहुल गांधी जी को अधिकृत किया है कि वो पार्टी के पूरे ढांचे में ऊपर से नीचे तक आमूलचूल परिवर्तन करें और बहुत जल्द ये परिवर्तन करें। और कांग्रेस कार्य समिति की बैठक की प्रोसीडिंग्स हमने बाकायदा आपके समक्ष रखी थी, सार्वजनिक की थी। मेरा सब पत्रकार मित्रों से, जिनका हम सम्मान करते हैं, अनुरोध है कि वो जो बदलाव कांग्रेस में आना है, राहुल गांधी जी जो लेकर आएंगे, उसका इंतजार करें, बजाय इसके कि किसी गपशप पर आधारित खबरों पर विश्वास करें।